हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कैसे आप सभी अपना YouTube चैनल को डिलीट कर सकते हैं। YouTube चैनल को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आप सभी YouTube ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद साइन इन कर लीजिए जिस अकाउंट को आपको डिलीट करना है। उसके बाद आप सभी योर चैनल के ऑप्शन पे जाइए, योर चैनल. उसके बाद थ्री डॉट का एक ऑप्शन है, देख सकते हैं ऊपर में, उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद हेल्प एंड फीडबैक का ऑप्शन, उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद हमारा कुछ इस तरह का लिंक ओपन हो जाएगा, सपोर्ट टाइप का लिखा हुआ देख सकते हैं। यहाँ पे सपोर्ट लिखा हुआ है, delete your delete your channel permanently, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देगा go to your advance account setting, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हमारा एक लिंक ओपन हो जाएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे पूछ रहा है किसके साथ ओपन करना चाहते हैं, क्रोम ब्राउज़र ये सब दिया हुआ है, तो मैं क्रोम पर क्लिक कर देता हूँ। क्रोम पर क्लिक करने के बाद हमारा यहाँ से वो लिंक ओपन होगा। अगर आपका लिंक ओपन नहीं होता है तो उस कंडीशन में आप सभी क्या करिए कि डेस्कटॉप साइड मोड ऑन कर लीजिए। डेस्कटॉप साइड जैसे ही मोड आप ऑन करिएगा तो आपका जो वो लिंक है ओपन होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे डेस्कटॉप साइड मोड ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिंक हमारा ओपन हो चुका है। देख सकते हैं इस तरह से ओपन हो रहा है और हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हैं। और नीचे में ध्यान दीजिएगा एक ऑप्शन दे रहा है डिलीट चैनल का, तो इसको जूम कर लीजिए। देखिए यहाँ पे डिलीट चैनल का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको साइन इन करने के लिए बोल रहा है, तो जिस अकाउंट को डिलीट करना है उसी को आप साइन इन करके पासवर्ड डालिएगा। जैसे यहाँ पे मेरा दूसरा अकाउंट इंटर हो चुका है, तो इसको हम चेंज कर देंगे और पासवर्ड डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ पे हमारा कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे, the following will be deleted permanently पे, इस पे टिक लगा देंगे। उसके बाद डिलीट कर देंगे। इसके बाद हमको बोल रहा है वेरीफाई करने के लिए ईमेल को, यानी कि दोबारा से इंटर करने के लिए, तो इंटर कर देंगे ये जीमेल। उसके बाद हमारा कंफर्म हो जाएगा। उसके बाद डिलीट माय कंटेंट पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हमारा यहाँ से चैनल डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप सभी भी ध्यान से देख करके कि कौन सा जीमेल यहाँ पे लॉगिन हो रहा है, ऐसा ना हो कि दूसरा अकाउंट डिलीट हो जाए, तो यहाँ पर देख लीजिएगा। उसके बाद इस तरह से हमारा डिलीट योर कंटेंट का फिर से ऑप्शन दे रहा है, और यहाँ पे हमारा देख सकते हैं remove your YouTube content, remove YouTube content हो चुका है हमारा। इस तरह से आप भी YouTube चैनल को डिलीट कर सकते हैं। और यहाँ पे अब चेक कर लेते हैं कि हमारा YouTube चैनल सही में डिलीट हो चुका है या नहीं। तो इसके लिए मैं यूट्यूब ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे your channel पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि क्रिएट चैनल करने के लिए एक ऑप्शन दे रहा है। तो यहाँ से आप जान सकते हैं कि हमारा चैनल जो है डिलीट हो चुका है परमानेंटली।